Hello students, I am Aarti और मैं आप सबका वेलकम करती हूँ to Aarti education world. Dear students, आज की इस वीडियो में हम आपकी कक्षा छः की इंग्लिश सब्जेक्ट की worksheet नंबर 18 पढ़ेंगे, जिसकी डेट है 25 November 2020। प्यारे बच्चों, आज की जो worksheet है बड़ी ही मज़ेदार लगेगी आपको। देखिए, सबसे पहले देख लेते हैं कि नेम ऑफ द स्टूडेंट में आप अपना नाम लिखेंगे, name of the class teacher में आप अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। अगर आपके स्कूल में ये बोला हो कि अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखो तो फिर अपने इंग्लिश वाले टीचर का नाम लिखेंगे। ओके, चलिए अब पढ़ते हैं आपकी एक बहुत ही बढ़िया सी जो आपकी बुक में है पोएम द काइट। ठीक है, पतंग है ना, पतंग तो सारे बच्चों को पसंद होती है। तो चलिए, all of us love to fly kite, हम में से सभी को पतंग उड़ाना बहुत अच्छा लगता है, बहुत पसंद होता है। Have you ever try to fly one, क्या कभी आपने पतंग उड़ाई है? Below is a picture of kite, नीचे एक कि, किसकी पिक्चर दी हुई है, एक पतंग की पिक्चर दी हुई है, है ना, ये काइट की picture. Look at the picture carefully, आपको पिक्चर को ध्यान से देखना है एंड आंसर द क्वेश्चन, और उससे रिलेटेड कुछ यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं उनके आंसर करने हैं। ठीक है, चलिए तो कर लेते हैं क्वेश्चंस के answer. Colour of the kite is, kite का रंग कैसा है, तो जो भी कलर आपको दिखाई दे रहा है वो लिख दो। सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है, येलो, तो आप क्या लिख देंगे, येलो। फिर उसके बाद दिख रहा है आपको blue, Y E double L O W yellow, B L U E blue. फिर उसके बाद लिखेंगे G R double E N green, और एक कलर और बच गया हमारा रेड, तो उसके बाद आप लिखेंगे red, R E D red. ठीक है, ये हो गए आपके colour. Shape of the colour is, colour की शेप कैसी है, शेप मतलब आकार, ये जो इसकी शेप है ना, कोई ट्रायंगल होता है, कोई सर्कल होता है, ऐसे ही जो काइट होता है उसकी जो शेप होती है उसकी शेप होती है रोम्बस। ठीक है, तो आप इसमें लिख दोगे रोम्बस। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे चलते हैं। आगे आप बताने हैं हमें प्लूरल। प्लूरल होता है मतलब बहुवचन, है ना। तो काइट मतलब एक पतंग, तो जब बहुत सारी पतंग होंगी उसको कैसे लिखेंगे हम, उसमें कुछ नहीं करना, बस एस लगा देना है, काइट्स। ठीक है, और टेल का क्या बन जाएगा प्लूरल, टेल का बनाइए, चलिए टेल का लिख दो, टेल का टेल्स हो जाएगा, T A I L S, tails हो गया, बस एस लगाना है। और अगर हमें स्ट्रिंग का बनाना हो तो स्ट्रिंग का कैसे बनाएंगे, इसमें भी एस लगा देंगे, S T R I N G S हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से आप इस पहले क्वेश्चन को कर लोगे जो भी इसमें दिया हुआ है। हम्म, टेल पूंछ होती है, स्ट्रिंग होता है धागा। ओके बच्चों, चलिए अब है रीड द फॉलोइंग एक्सट्रैक्ट. अब आपको ये जो एक्सट्रैक्ट, ये जो स्टेंजा दिया हुआ है आपकी पोएम में से, उस पोएम का स्टेंजा अच्छे से पढ़ना है और क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। ठीक है, चलिए। How bright on the sky is a kite when it's new, with a dive and dip it snaps its tail. Its tail. वो क्या बता रहे हैं कि जब जो पतंग होती है जब वो आसमान में उड़ती है, ऑन द ब्लू, ब्लू का मतलब यहाँ स्काई से है, कितनी चमकीली लगती है, ब्राइट होती है, चमकीली, कितनी अच्छी लगती है जब वो आसमान में उड़ती है। कौन? पतंग की बात हो रही है। Is a kite when it's new, ये एक काइट होती है जब ये नई होती है। With a dive and dip, और कभी ऊपर जाती है कभी नीचे जाती है। It's snap its sail, अपनी पूंछ हिलाती हुई, है ना। तो ये आपका पहले वाले का हो गया कि कितनी सुंदर पतंग लगती है जब ये आसमान में उड़ती है, कब जब ये नई होती है अपनी पूंछ हिलाती हुई कभी ऊपर जाती है कभी नीचे जाती है। ठीक है, अब दूसरे का देखो, then soars like a ship with only a sail as over tides of wind it rides climb to the crest. ये कह रहे हैं कि जैसे एक शिप होता है, शिप जो पानी के जहाज को शिप बोलते हैं, कि जैसे एक शिप होता है वो क्या करता है, वो जब वो चलता है तो वो कभी लहरों के ऊपर जाता है, जो पानी की लहर ऐसे चलती है ना, तो कभी ऊपर जाता है कभी नीचे जाता है। तो ऐसे ही जो पतंग है, पतंग भी कभी ऊपर जाती है कभी नीचे आती है ना, पतंग का भी ऐसे ही होता है। और ये ऐसे चढ़ता रहता है लहरों के ऊपर जैसे एक शिप चढ़ता रहता है। ठीक है, जैसे एक पानी का जहाज़ चढ़ता रहता है। तो पानी के जहाज़ का यहाँ पे पतंग से तुलना करी गई है। ठीक है बच्चों, तो ये हो गई आपकी पोएम। अब देख लेते हैं इसके क्या पूछा है इन्होंने questions. Let us find the lines from the poem that means the same. अब हमें ऐसी लाइन ढूंढनी है जिनका मतलब सेम है। जो ये लिखा हुआ है ना यहाँ पे, इनका मतलब सेम है। तो आपको क्या लिखना है बच्चों, the kite seems bright in the sky. जो पतंग है स्काई में चमकीली लगती है। तो बच्चों यही बताया था ना मैंने, how bright on the blue, तो इसकी ये सेम ही है क्योंकि ब्लू किसको बोलते हैं, स्काई को बोलते हैं। कितनी चमकीली लगती है पतंग जब वो ब्राइट होती है। तो लिख दीजिए, यहाँ पे लिख देना है हाउ, है ना, एच ओ डब्ल्यू हाउ. वैसे मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे लिखा ही हुआ है how bright on the blue. ठीक है, चलिए ये हो गया। अब इसमें क्या लिखना है, it soars like a ship. इसमें आप पहली वाली ये वाली लाइन लिख देंगे। ठीक है, तो लिख दीजिए, कैसे लिखेंगे इस लाइन को, ऐसे लिखेंगे, then soars like a ship, ठीक है, ये आपको लिख देनी है। हो गया। चलिए ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हो गया आपका, पोएम को पढ़ के हमने कर लिया। अब देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। Fill in the blanks with the correct words from the box. अब हमें इस बॉक्स में से ये तीन शब्द लिखे हुए हैं, इन तीनों में सही जगह भरना है, तो भरिए। The kite dash and dash in the sky with its tail. जो पतंग होती है अपनी पूंछ के साथ क्या करती है स्काई में, इस आसमान में, तो बताओ डाइव करती है और डिप करती है, तो ये डाइव्स और डिप्स हम यहाँ पे भर देंगे, D I V E S dives, और यहाँ पे भर देंगे डिप्स, डी आई पी एस, कभी ऊपर जाती है कभी नीचे जाती है। The kite soars like a, और किसकी तरह चलती है पतंग, तो ये लिख देना आप ship, S H I P ship. तो ये भी हो गया, हो गए हमारे तीनों। ये हो गया हमारा क्वेश्चन, पहले में डाइव्स और फिर डिप्स और फिर शिप लिख देंगे। ओके, चलिए तो बच्चों अब देखिए एक्टिविटी क्या करनी है आपको। Try to make a kite with colour paper on और अ न्यूज़पेपर। आपको एक पतंग बनाने की कोशिश करनी है, या तो कलर पेपर से बनानी है या फिर अपने अखबार से बनानी है। थ्रेड लगाना है, उसमें धागा भी लगेगा और ग्लू भी लगेगा। ग्लू मतलब जिससे आप चिपकाओगे, और एक पतली सी स्टिक लो-, लोगे और एक पतंग बनाओगे। मतलब पतंग बनाने के लिए आपको पेपर चाहिए, है ना, धागा चाहिए और क्या चाहिए, फेविकोल या कुछ भी जो भी आपके पास होगा, और एक स्टिक भी चाहिए, पीछे लगती उसमें लगती है ना ऐसे ऐसे करके, तो वो भी लगानी है। After making the kite see if you can flight it. और जब तुम अपनी पतंग को बना लोगे, उड़ा के देखना कि ये उड़ती है या नहीं बन-, उड़ती आपकी पतंग, ठीक है। ये आप सब बच्चों को एक्टिविटी भी करनी है, ओके। और बच्चों एक चीज़ और याद रखो, कोरोना बहुत फैल रहा है दिल्ली में पोल्यूशन के चलते और किस चीज़ के चलते, ये जो आपकी सर्दी आ रही है तो आपको छः फीट या दो यार्ड की दूरी मेंटेन करके रहनी है, ठीक है। ये आपको सब बच्चों को ध्यान रखना है और अपने परिवार वालों को भी बताते रहना है, ठीक है बच्चों। तो चलिए ये हो गई आज की आपकी worksheet. होपफुली आपको मज़ा आया होगा वीडियो देखकर और आपको समझ भी अच्छे से आई होगी। तो आप वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को जो भी बच्चे नए आए हैं चैनल पर। Thank you.